Hello friends, welcome back to my YouTube channel जिसका नाम है EduKativ. और आज हम पढ़ने वाले हैं 5th class की evs का चैप्टर 1 super senses. बच्चों, इस चैप्टर का फर्स्ट पार्ट हम पिछली वीडियो में कवर कर चुके हैं और ये वीडियो इस चैप्टर के सेकंड पार्ट को कवर करने के लिए बनाई गई है। तो आपको इस पार्ट को देखने से पहले ऊपर दिए गए आई बटन को क्लिक करना है और फर्स्ट पार्ट को ज़रूर देखना है, जिससे कि आप इस पार्ट को अच्छे से समझ पाएँ। तो चलिए चैप्टर स्टार्ट करते हैं। बच्चों, पिछली वीडियो में हमने पढ़ा था कि जो एनिमल्स होते हैं उनके सेंसेस काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती हैं और इसीलिए उन्हें super senses कहा जाता है। तो देखते हैं आज की वीडियो में क्या पढ़ना है हमें। Have you seen a dog sniffing here and there? तो बच्चे, क्या आपने कभी देखा है किसी डॉग को इधर उधर सूंघते हुए? What do you think it is trying to smell? तो क्या आपने कभी सोचा है कि वो क्या सूंघने की कोशिश कर रहा है? Dog marks out their own area on the road. तो जो बच्चों डॉग्स होते हैं वो रोड के ऊपर अपना एरिया मार्क कर देते हैं। They can make out if another dog has come into their area by the smell of its urine और पॉटी। तो बच्चों, वो ये फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं स्मेल से कि कहीं उनके एरिया में कोई और कोई डॉग तो नहीं आया है। और वो कैसे फाइंड आउट करते हैं बच्चों, किसकी स्मेल से फाइंड आउट करते हैं? उनके यूरिन और पेट पोटी की स्मेल से फाइंड आउट करते हैं। यहाँ दिए हुए हैं हमें कुछ क्वेश्चंस और इनके आंसर आपको फिल करने हैं। In what ways do human beings make use of this special sense of smell of dog? तो बच्चों, आपको पता है जो डॉग्स होते हैं उनका डिफरेंट डिफरेंट कामों में यूज़ किया जाता है। क्यों? क्योंकि उनकी सेंस ऑफ स्मेल बहुत ज़्यादा होती है, बहुत अच्छी होती है। तो क्या आपको पता है किस किस काम के लिए यूज़ करते हैं? जब कोई क्राइम होता है उसको डिटेक्ट करने के लिए, किसी बॉम्ब को डिटेक्ट करने के लिए उनका यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पर आपको यही फील करना है कि किस किस कामों में डॉग की सेंस ऑफ स्मेल का यूज़ किया जाता है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा हुआ है। When do you find your sense of smell helpful to you? तो कब आपको लगता है कि जो आपकी सेंस ऑफ स्मेल है वो आपके लिए हेल्पफुल है?
List some examples like to know by its smell that food has gone bad और that something is burning. तो आपको इसी तरीके से कुछ लिस्ट बनानी है कि मान लीजिए आपके घर में कोई खाना बन रहा है और वो जल गया, तो आपको कैसे पता लगता है? अपनी सेंस ऑफ स्मेल से। तो इसी तरह के और भी आपको उदाहरण देकर यहाँ पे एक लिस्ट बनानी है। उसके बाद देखते हैं क्या क्वेश्चन दिया है। Name the animals that you would be able to recognise only by their smell without seeing them. तो यहाँ पर आपको बताना है कि ऐसे कौन से एनिमल हैं जिनको आप सिर्फ स्मेल से ही पहचान लेते हैं बिना उनको देखे। तो बच्चों ऐसे एनिमल कौन से हो सकते हैं? डॉग हो सकता है, कैट हो सकता है और रैट भी हो सकता है। और इसके साथ साथ और भी बहुत से एनिमल हैं जिनको कि आप उनकी स्मेल से पहचान सकते हैं। अब ये क्या दिया हुआ है? Write the names of five things whose smell you like and five things whose smell you don't like. तो यहाँ क्या फिल करना है बच्चों आपको? ऐसी पांच चीज़ों के नाम बताने हैं जिनकी स्मेल आपको अच्छी लगती है, वो फिल करने हैं आपको यहाँ पर। और ऐसे पांच चीज़ों के नाम बताने हैं जिसकी स्मेल आपको अच्छी नहीं लगती है, वो फिल करने हैं यहाँ पर। तो बच्चों ऐसे कौन-कौन सी चीज़ें हो सकती हैं जिनकी स्मेल आपको अच्छी लगती है? देखिए हम कुछ यहाँ पर फिल करके दिखाते हैं आपको। जैसे कि आप लिख सकते हैं फ्लावर, परफ्यूम, सोप। और ऐसे ही यहाँ पर देखिए जिनकी स्मेल आपको अच्छी नहीं लगती, गार्बेज और smell of burning food, smell of dead plants, smell of dead animals. तो ऐसे ही बच्चों आप इसमें और भी अपने तरफ से चीज़ें फिल कर सकते हैं। तो फिल करिए और इस टेबल को कंप्लीट कीजिए। Do you and your friend have similar answer? तो बच्चों इसको फिल करने के बाद ये देखिए कि जो आपके आंसर हैं वो आपके फ्रेंड के साथ आंसर मैच करते हैं या नहीं करते, दोनों के आंसर सेम हैं या नहीं। अब यहाँ देखते हैं यहाँ क्या हो रहा है। यहाँ एक लेडी है जिसने अपने नोज़ पे हैंकी लगाया हुआ है या शायद अपना दुपट्टा लगाया हुआ है। ऐसा क्यों हो रहा है जानते हैं? वाई सो, ऐसा क्यों? Today Rajni had to go out for some important work. तो आज रजनी को किसी काम के लिए बाहर जाना पड़ा। She had to leave her six month old son Deepak with her sister Sushila. तो उसने क्या किया, जब वो बाहर जा रही थी तो अपने छः महीने के बच्चे को, जिसका नाम दीपक है, उसको अपनी सिस्टर सुशीला के पास छोड़ गई। तो ये कौन है? सुशीला है। सुशीला है also has a baby of the same age. और सुशीला के पास भी ऑलरेडी एक बेबी है जो कि उसी की एज का है।
It was funny that both the babies did potty at the same time. और ये सुनने में बहुत ही फनी लग रहा है कि जो दोनों बेबीज़ हैं उन दोनों ने एक ही समय पे क्या कर दिया, पोटी कर दी। She happily cleaned her daughter, but when she was cleaning her sister's son Deepak, she covered her nose with her dupatta. तो उसने क्या किया बच्चों, जो उसकी खुद की बेटी थी उसको तो आसानी से क्लीन कर दिया, और जब वो अपनी सिस्टर के बेटे दीपक को क्लीन करने लगी तो उसने अपनी नोज़ पर क्या लगा लिया, दुपट्टा लगा लिया या अपना स्कार्फ लगा लिया। तो क्यों किया बच्चों उसने ऐसा क्यों, क्या आप बता सकते हैं, जानते हैं ऐसा क्यों हुआ है? Sushila covered her nose when she cleaned Deepak's nappy, but not when she cleaned her daughter. Why do you think she did this? तो बच्चों जो सुशीला है उसने जब दीपक को क्लीन किया तो अपने नोज़ को कवर कर लिया, लेकिन जब अपनी डॉटर को क्लीन किया तो ऐसा नहीं किया। तो आप क्या सोचते हैं ऐसा क्यों हुआ होगा? तो बच्चों जब एक चीज़ को करने के हम यूज टू हो जाते हैं, आदी हो जाते हैं, तो वो स्मेल हमें उतनी बुरी नहीं लगती। तो ऐसे ही जो सुशीला है वो अपने बच्चे को डेली क्लीन करती है तो वो स्मेल उसको ज़्यादा बुरी नहीं लगी, और जब उसने दीपक को क्लीन किया तो वो स्मेल उसको बहुत ज़्यादा बुरी लगी और इसीलिए उसने अपने नोज़ को कवर कर लिया। नेक्स्ट देखिए, how do you feel when you walk near a heap of garbage? Think of children who spend the whole day picking thing from such garbage. तो बच्चों कई बार आप जब एक कचरे के ढेर के पास से जाते होंगे तो आपको कैसा फील होता है? थिंक द चिल्ड्रन, और जो बच्चे पूरा दिन उस कूड़े के ढेर में से ही कुछ पिक चीज़ें पिक करते रहते हैं, कुछ चीज़ें निकालते रहते हैं, उनके बारे में सोचिए कि उनको कैसा लगता होगा। तो बच्चों जिस स्मेल के पास हम कभी-कभी जाते हैं, बैड स्मेल के पास, वो हमें ज़्यादा इफेक्ट करती है। Is a smell good और bad for everyone in the same way, और does it depend on how each one feel about it? तो बच्चों क्या कोई स्मेल गुड और बैड हर किसी के लिए सेम होती है, एक ही तरीके की होती है, या ये इस पे डिपेंड करता है कि वो उसको किस तरह से फील करता है? तो बच्चों बिल्कुल जो गुड और बैड स्मेल है वो हर किसी के लिए अलग हो सकती है, लेकिन कुछ स्मेल ऐसी होती हैं जो किसी को भी अच्छी नहीं होती, सभी के लिए बैड होती हैं। ऐसी कौन सी स्मेल है बच्चों? जैसे कि गार्बेज की स्मेल है, डेड प्लांट की स्मेल है, डेड एनिमल्स की स्मेल है। ये स्मेल किसी को भी अच्छी नहीं है, लगती है, और वो कैसी स्मेल होती है? बैड स्मेल होती है।
तो बच्चों, ये था चैप्टर वन का पार्ट टू। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, जिससे वो भी इस चैप्टर को समझ पाएँ। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिए, जिससे कि हमारी आने वाली सभी वीडियो आप तक पहुंच पाएँ और आप उनको देख पाएँ। और लास्ट में बस यही कहूँगी, घर पर रहिए मगर पढ़ते ज़रूर रहिए। Thank you for watching my video.